अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हम डेटाबेस का तीसरा लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम सीखेंगे सिलेक्ट क्यूरी लगाना ऑन कॉलम्स। ठीक है, हम सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं, उसके अंदर हम तीन लाइंस पर जाते हैं। डेटाबेस को सिलेक्ट करनी है जिसके अंदर हमने ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं। मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ नजीब नेम से जो बनी हुई है। ठीक है, ये सिलेक्ट हो गई और ग्रीन लाइट क्या शो कर रही है कि ये कनेक्टेड है। ठीक है, तो इसके अंदर डेटा पुट करने से पहले, क्यूरी यूज़ करने से पहले मैं नोट पैड पे आपको इनका सिंटैक्स दिखा देता हूँ। ये है इसका general syntax. Select asterisk from का कीवर्ड, सिलेक्ट का कीवर्ड पहले, फिर स्टेरिक क्या यूज़ होता है तमाम कॉलम को डिस्प्ले करने के लिए, इसका मतलब होता है ऑल। फ्रॉम कीवर्ड है, टेबल नेम जो कि आप टेबल का नेम देते हैं। ठीक है, अगर आप पूरे कॉलम डिस्प्ले नहीं करवाना चाहते तो आप ये दूसरी एग्जांपल देख सकते हैं। सिलेक्ट का कीवर्ड लिखेंगे, कॉलम्स नेम लिखेंगे, जितने कॉलम्स लिख डिस्प्ले कराने हैं उनके नेम लिख देने हैं, इनको सेपरेट कर देना है कॉमे के साथ। फॉर एग्जांपल एक से ज़्यादा कॉलम आपने डिस्प्ले कराने हैं तो उनके दरमियान, उनके नेम के दरमियान कोमा लगाते जाना है। ठीक है, फिर फ्रॉम का कीवर्ड लिखना है, फिर टेबल का नेम लिखना है, तो ये डिस्प्ले हो जाएंगे। चलिए हम देखते हैं इसकी स्क्रीन पे। <clears throat> सबसे पहले मैं इस डेटाबेस के अंदर जो जो कि जितने भी कॉलम हैं डिस्प्ले करवाना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, सिलेक्ट स्टेरिक फ्रॉम टेबल का नेम, टेबल का नेम मैंने क्या दिया हुआ है, एन जे बी। ठीक है, स्टेटमेंट टर्मिनेटर। मैं एग्जीक्यूट करूँगा, एग्जीक्यूट वाले बटन पे क्लिक करके ये एग्जीक्यूट हो गई। ठीक है, ये जितने कॉलम्स थे डिस्प्ले हो गए हैं मुझे। अब मैं चाहता हूँ <clears throat> कि जस्ट आईडी वाला आइटम ही मुझे डिस्प्ले हो, तो मैं क्या करूँगा, स्टेरिक की जगह पे आईडी लिख दूँगा। Select ID from NJB statement terminator. अब आपको जस्ट आईडी ही डिस्प्ले होगी। ये देखें आईडी डिस्प्ले हो रही है। अब मैं चाहता हूँ कि जस्ट नेम डिस्प्ले हो, नेम, तो इसे मैं डिस्प्ले कर दूंगा। ये जस्ट नेम डिस्प्ले हो रहे हैं, ठीक है। फिर क्या है, फादर नेम भी था, एफ नेम, इसको मैं डिस्प्ले करवाता हूँ, ये उनके फादर नेम आ गए, ठीक है। उसके बाद अगर मैं चाहता हूँ कि तीनों या दो डिस्प्ले हों, मैं लिखूँगा मैं चाहता हूँ आईडी और नेम को डिस्प्ले करा दूँ, मीन रोल नंबर और नेम, लिखूँगा आईडी कोमा नेम, रन कर दूँगा इसे, तो क्या आ गए, नेम और आईडी वाला ऑप्शन आ गया। और मैं चाहता हूँ कि फादर नेम भी डिस्प्ले हो जाए, तो फादर नेम लिख दूँगा, तो तीनों चीज़ें आ गई, ठीक है। इस तरह से हम ये चीज़ें लगा सकते हैं। फिर और क्या होती है, लिमिट भी होती है। लिमिट का कीवर्ड मैं लगा देता हूँ फर्स्ट थ्री, ठीक है। रन पे क्लिक करता हूँ, पहले तीन <clears throat> जो रोज़ हैं वो आ गई हैं, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, अगर आप चाहते हैं कि पहले दो कि आई लिमिट तीन, तो ऐसे कर लें, ठीक है। इसे रन करते हैं। पहले दो कॉलम मैंने सेलेक्ट किया, आईडी और फादर नेम, उनकी लिमिट रख दी मैंने तीन, तो ये पहले दो कॉलम जो मैंने डिस्प्ले कराए हैं उनकी लिमिट आ गई है तीन। मैं जितना भी चाहूँ इसे कर सकता हूँ। अब मैं कर देता हूँ फाइव, तो पहले पाँच डिस्प्ले हो जाएंगे। मैं चाहता हूँ कि इधर वो क्या डिस्प्ले हो जाए, नहीं, ठीक है।